मेरे नाम इम्राजायद है and welcome to my channel आज की जी वीडियो है वो इस वीडियो का part 2 है आज की वीडियो में हम मजीद कुछ tips and tricks को discuss करेंगे जिनको यूज करके हम अपनी photographs को improve कर सकते हैं तो जो सबसे पहली tip है वो है using telephoto lenses for street or travel photography normally जो हम street photography की बात करते है तो usually लोग 35 mm या 50 mm को प्रेफर करते है और यह formula बहुत time से set हुआ भाई शूरू में जब यह genre developed हुआ था street photography का तो उस time से लोग जो है वो usually 35 mm या 50 mm को यूज कर रहे है for street और even for travel photography चुनके बहुत अरसे से लोग इनी focal lens के ऊपर street photography का रहे है तो problem ही होता है कि आपको कोई भी street photograph देखते हैं या even travel photograph देखते हैं तो आपको एक जिसी लगती है क्यूंके same focal length के खेल चीग होती है तो अगर आप telephoto lens को यूज करेंगे इस तरह की photography के लिए तो यह आपको कुछ different characteristics देगा जो के 35mm या 50mm मौजूद नहीं होती है जब मैं telephoto lens की बात कर रहा हूं तो यूजली मेरा मतलब है 100-200mm की focal length की मैं बात कर रहा हूं जो आपको कुछ unique characteristics देती है जो कि नॉमली street photographs में आपको नदर नहीं आती जो पहरी quality आपको telephoto lens से मिलती है वो होता है compression compression का मतलब यह होता है कि जब आप यूजली 150-200mm की ओपर को तस्वीर कहिए तो होता ही है कि जो background है वो आपको subject से बहुत close नदर आता है वो actual में इतना करीब होता नहीं है लेकिन तस्वीर में आपको close नदर आता है compression के concept होता है आप जितनी ज्यादा focal length increase करते है उतना ही ज्यादा compression increase होता है इस compression का एक फायदा ही होता है कि आपकी तस्वीर में थोड़ासा एक 3D element नदर आता है यूजिश जब आपने आपको से को तस्वीर देखते हैं तो background आपको इतना close नदर नहीं आता है नॉर्मली background blur के लिए हम low aperture के तरफ जाते हैं लेकिन actually focal length increase करने से भी आपको बहुत अबदस background blur मेरता है मेरी और वीडियो है जो totally background blur के उपर है आप समें देखें इसमें मैंने focal length को डिसकस किया जब आप telephoto lens से street photograph लेते हैं तो usually वह background को काफी अच्छे तरीक से blur करता है वह completely background को blur नहीं कर देता है ऐसा नहीं होता कि आपने को तस्वीक है चीओ और कुछ भी नजर नहीं आ रहा होता है लेकिन वह काफी अच्छे तरीके से blur हुआ होता है इस तरीके से blur हुआ होता है कि जितनी भी distractions होती है वह कतम हो जाती है और आपको subject clear cut नजर आ रहा होता है street photography में और travel photography में यह issue होता है कि background आपके हाथ में नहीं होता है आप जिस जगह भी भी हैं आप तस्वीक खेशती है आप background को change नहीं कर सकते लेकिन अगर आप telephoto lens यूज करेंगे आप longer focal length के ओपर यह तस्वीर खेचेंगे तो automatically आपका background जो है थोड़ा सब दारोई आता है इस तरह से आपका subject ज्यादा clear नजर आता है यह दो qualities जो हैं जो हैं जो आपको telephoto lens में मिलती हैं यह आपकी तस्वीर को काफी distinguish कर देगी जो normal street photographs यह जो normal travel photography हमें इंटरनेट के ओपर नजर आती है जो second tip है वह है increasing your ISO ISO के बारे में एक myth है कि जैसे ही आप ISO increase करते हैं आपकी तस्वीर में बहुत ज़र्दा noise इंट्रोडिउस हो जाती है और आपकी तस्वीर usable नहीं रहती है यह बात काफी हद तक ठीक है लेकिन जरूरी नहीं है कि किसी भी तस्वीर में थोड़ी सी noise आए और उसके साथ की आपकी तस्वीर बेकार हो जाए अफकोर्स अगर आप कोई कमर्शिल काम कर रहे हैं आप कोई प्रॉड़क्ट फोड़र्फी कर रहे हैं या आप कोई फैशन शूट कर रहे हैं या किसी इंटिरियर लोकेशन की आप फोड़र्फी कर रहे हैं तो of course उसमें quality बहुत ज़ादा matter करती है, क्लाइंट आपको पैसे दे रहा है, उसको high quality images चाहिए है, वो इन images को किसी छोटे से ब्रोशर में भी उसकर सकता है, वो किसी पेनफ्लिक्स के उपर भी उसकर सकता है, तो of course इस तरह इमेजिस के अंदर quality बहुत matter करती है, noise बहुत matter कर लेकिन यूशली जो हम day to day photography करते हैं, हम travel करते हैं, street photography करते हैं, उसमें noise बहुत ज़ादा matter नहीं करती है, क्यूंकि यूशली आप उन तस्वीरों को या तो facebook पे शेयर करा रहे होते हैं, instagram पे डाल रहे होते हैं, या पर आपने portfolio में इसको add कर रहे होते हैं, यह तस्वीर किस ज़्यादा low light होती है, और हमें लगता है कि हमारा camera जो काफी high ISO के बहुते हैं, तो यूशली हम फिर वो तस्वीर खेच देंगे हैं, तो यही चीज़ा में नहीं करनी चाहिए, आप तस्वीर खेचें, even आपको ISO increase भी करना पड़े, still आप तस्वीर खेचें, maximum यह होगा कि आपकी तस्वीर में थोड़ी सी noise increase हो जाएगी, लेकिन noise से तस्वीर के दूसरी quality होती है, वो खराब नहीं होती है, अगर आपकी तस्वीर में तो noise के वैसे उस तस्वीर में खराब नहीं होगा, जब कोई भी आदिशी तस्वीर को देखता है, तो सबसे पहले वो उसकी noise क तस्वीर के तस्वीर के अच्छी है, इसका concept अच्छा है, और उसी के उपर आपकी तस्वीर को जच करता है, बहुत कम ऐसा होता है कि लोग आपकी तस्वीर को 100% पर जूम करके देख रहे होते हैं, तो noise इतने जादे matter नहीं करती, इसी चक्के में बहुत साय लोग जाएँ वो फॉल फ्रेम के उपर जाने ही कोईश करते हैं, कभी फॉल फ्रेम के उपर noisy performance अच्छी होती है, सही है अगर आप कमश्री के गाम कर रहे हैं, तो आप फॉल फ्रेम के उपर चाहें, आप ने noise का भी खाल करें, लेकिन बहुत मरतब हमारी day-to-day photography में, जो है, वो noise इतना matter नहीं करती है, अगर आपकी composition अच्छी है, आपकी तस्वीर का concept अच्छा है, और यूजली वो तस्वीर आपको Facebook, Instagram बगारा पर शेयर कर आने हैं, तो noise बहुत दा matter नहीं करती, also, over the period of time, जो camera की sensors बन रहे हैं, उनकी technology इंप्रूफ कर रही है, जो उनके noise reduction algorithms हैं, वो पहरे जो crop sensor camera, जो 800 या 1600 की ओपर जो noise देता था, of course, आज ये camera में वो noise नहीं है, आज कोई भी latest camera उठालने हैं, पिछले 2-3 साल के अनना जो release हुआ हो, उसकी अगर आप 3200 की picture देखेंगे, तो काफी usable picture होती है, यकि problem है कि हमारे perception बन चुका है, जहां तस्वीर में noise आना होगी वो तस्वीर आपी usable नहीं रहेगी, ऐसा नहीं है, आपने composition के concentrate करें, आप अपने timing के ओपर, concept के ओपर concentrate करें, और even हगर वो noise increase भी होती है, तो ऐसा मसला नहीं है, क्योंकि एक sharp लेकिन noisy picture बेतर होती है, comparatively एक ऐसी तस्वीर के जिसके अंदर motion blur आ चुका हो, shutter speed slow करने के जो last step एस वीडियो की, वो है shooting at golden hour, usually golden hour होता है, sunrise के बाद आदा अपन गंटा, और sunset से पहले आदा अपन गंटा, यह जो तोट times होते हैं, दिन के, वो golden hour कराते है, golden hour के ओपर जो तस्वीर आती है, जो तस्वीर आती है, जो कोई मैच नहीं होता, overall उस तस्वीर, जो color rendition होती होती है, एक warm gloss के अंदर होता है, जो light की quality होती है, वो बहुत अच्छी होती है, overall जो आपका अस्मान है, वो एक giant softbox के तरह act कर रहा होता है, तो golden hour में जो खेची की तस्वीर होती है, वो हमेशा बहुत जबिदस आती है in terms of exposure, और in terms of colors और जो texture उन तस्वीरों के अंदर आता हैं, तो आप client के साथ या model के साथ coordinate करें कि बहुत अच्छा होता है, तो golden hour में जो खेची की तस्वीर होती है, वो हमेशा बहुत जब जब अच्छी होती है, अगर आप travel कर रहे हैं, तो make sure कि आप golden hour को मिसना करें, आपको पूरे दिन जो भी करना है, enjoy करना है, आप करें, ल इस golden hour पे मुझे इस location पे जाके कुछ photography काई लिए, तो यह तीन कुछ tips थी, जिनको यूज करके आप अपनी तस्वीरों को महाँदा इंप्रूफ कर सकते हैं, बहुत कम effort लगा कर, आप निचे कमें सेक्शन में बताएं, आपके जहन में कोई tip है, या आप वो tip अपने images के सा कि अकुक रीमुर्ण है